गुड मॉर्निंग, जय हिंद। I am Rahul और वेलकम ऑन माय चैनल. आज है 24 अक्टूबर 2024 और आज का हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। यह current affair UPSC, UPPCS, BPSC, RPSC, UKPCS आदि सभी EXAM के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इवन RO ARO के लिए भी। ओके, तो हम देखते हैं। कल एक मैंने करंट में देखा था साइक्लोन दाना को, जो मुझसे मिस्टेक हुआ था वो बेसिकली उसका नाम जो है वो सऊदी अरब से नहीं कतर ने उसे, उसे दिया है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, अ, साइक्लोन दाना कतर ने दिया है। ओके, तो वहाँ पे मैंने पिन कर दिया था अपने मिस्टेक को। ओके, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर पे। CAQM commission for the air quality management ने आर्डर दिया है दिल्ली में। दिल्ली इस समय प्रदूषित होती जा रही है, एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। ये तीन महीने तक काफ़ी पोल्यूशन रहता है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी भी, ठीक है। अक्टूबर में बढ़ता है तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी में तो बहुत सारी चीज़ों को यहाँ रोक दिया जाता है, ठीक है, जिससे कि एयर पोल्यूशन कंट्रोल में रहे। तो इसी को हम लोग देखेंगे। इसका कारण है यहाँ पे पोल्यूशन बढ़ने का, स्टबल बर्निंग होता है। आसपास के हरियाणा, पंजाब और वेस्टर्न यूपी के किसान जो है इस समय अपनी धान की फसल, ठीक है, उसको काटते हैं और उसके बचे हुए अवशेषों को जला देते हैं, जिससे कि बहुत सारा पोल्यूशन बनता है, ठीक है। और बहुत सारे जैसे कि पटाखे पर भी रोक लगा दिया जाता है, लेकिन तब इसके बाद भी यहाँ पे काफ़ी पोल्यूशन हो जाता है। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए जो है, commission for the air quality management ने आर्डर दिया है, वो स्टेज टू जो है ग्रेड रिस्पांस एक्शन प्लान जो है एनसीआर के लिए है, उसमें स्टेज टू के लिए, G R, G R A P plan बोल, बोलते हैं उसे, तो उसे लागू कर दिया। अब देखते हैं उसमें क्या-क्या होता है। तो G R A P stage two में बेसिकली एनसीआर रीजन में क्या-क्या बैन होता है, तो बैन हो जाता है यूज ऑफ कोल, कोल को यूज नहीं कर सकते आप, एंड फायरवुड, लकड़ी को नहीं जला सकते, डीजल जनरेटर को बंद किया जाता है, ठीक है। इमरजेंसी सिचुएशन को छोड़ के बाकी ये सब क्लोज कर दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि इस समय जो है, अ, वेरी पुअर से सेवर कंडीशन में जाने लगता है। हम सभी चीज़ों को, सभी फैक्ट को देखेंगे इसमें जो जो EXAM में पूछा जाता है, ठीक है। तो ये प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, मैं आपको बता रहा हूँ। अब हम लोग देखेंगे जी आर ए पी क्या है। G R A P basically emergency response mechanism है, based on the A Q I, यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स लेवल पे दिल्ली के जो है ये इंडेक्स होता है, उसी पे जो है ये, अ, इमरजेंसी रिस्पांस मैकेनिज्म होता है, ठीक है, वो बेस होता है ए क्यू आई पे। ओके, तो ये बेसिकली डिवाइड है ए क्यू आई जो air quality management, air quality index है वो फोर स्टेजेस में डिवाइड है। पहला वो poor condition stage one, poor condition, poor category होता है जिसमें A Q I air quality index 201 से लेकर 300। दूसरा होता है very poor category air quality index 301 से 400 and severe category, severe category होती है ए क्यू आई 401 से 450। तो दिल्ली इस समय इसमें चला जाता है इस मंथ में, ठीक है, सेवर कैटेगरी में, और सेवर प्लस चार सौ इक्यावन प्लस एयर क्वालिटी इंडेक्स, ठीक है। तो ये भी किसी किसी दिन आपको ऐसा भी रहेगा। तो बहुत सारा चीज़ शट डाउन कर दिया जाता है, जैसे कि स्कूल, स्कूल कॉलेज और कंस्ट्रक्शन वर्क पर रोक लगाया जाता है, ठीक है। न्यूज़पेपर में आप देखते रहते होंगे दिल्ली का। ओके, तो फिर अब हम अब देखते हैं क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है। ये तो हम बैकग्राउंड बात की है, अब क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है एयर क्वालिटी इंडेक्स से, ठीक है, काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। तो ये बेसिकली इशू करता है कौन, government of government agency issue करती हैं to gauge the air pollution level and the communicate risk to public, ठीक है। ये एयर पोल्यूशन लेवल को नापती है। बेसिकली इसमें एट पोल्यूटेंट आते हैं, पी एम टेन और P M two point five. P M means particulate matter ten and particulate matter two point five, ठीक है। ये दोनों जो है जब हम लोग सांस लेते हैं तो उसके माध्यम से ये जो पार्टिकल होते हैं धूल के कण, ये अंदर चले जाते हैं, ठीक है। तो इसको भी नोटिस किया जाता है। और nitrogen dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide, ozone, methane, ठीक है, और लेड, ये आठ जो है एट पोल्यूटेंट्स में आते हैं। तो कभी भी हम EXAM में पूछा जा सकता है कि कौन-कौन है कौन-कौन नहीं है, तो ये ध्यान में रखना, ठीक है। इसी पे A Q I air quality index इस पे मापा जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Current Affairs पे। एक स्नेक स्पीसीज खोजी गई है, कहाँ पे, वेस्टर्न हिमालयाज में, ठीक है। उसका नाम जो है पड़ा है एंगुइकोलस डी कैप्रियो, ठीक है। अब डी कैप्रियो से इसको याद कर सकते हो। बेसिकली ये इन ये एक्टर हैं, हॉलीवुड एक्टर और इन्वायरमेंटलिस्ट हैं लियोनार्डो डी कैप्रियो, ठीक है। इनको आप सब लोग आप लोग जानते होंगे। बेसिकली ये आ, जो मूवी आई थी, क्या नाम था उसका, टाइटेनिक, उसके जो एक्टर हैं मेन एक्टर वो यही हैं लियोनार्डो डी कैप्रियो, उन्हीं के नाम पर इसका नाम पड़ा है, ठीक है, इस स्नेक का स्पीसीज का। ओके, तो ये वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए काफ़ी एफोर्ट करते हैं। इनका एक मूवी है ब्लड डायमंड, वो आप देखना, ठीक है, अफ्रीका के बारे में दिखाया गया है।
नेक्स्ट देखते हैं आ, मिशन मौसम। मिशन मौसम बेसिकली लॉन्च किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और सितंबर 2024 में, ठीक है। लेकिन ये इनिशिएटिव क्या है, इसका मतलब एम क्या है, to enhance weather forecasting and the manage specific weather events, ठीक है। तो ये न्यूज़ में था मिशन मौसम। बेसिकली एग्जैक्ट जो मेट्रोलॉजिकल आईएमडी है वो स्पेसिफिक इस जो है बेसिकली स्पेसिफिक वेदर इवेंट को वो बताए, यानी कि घटनाओं को बताए, जिससे कि बहुत सारा फ़ायदा होगा, जैसे कि एग्रीकल्चर के लिए एंड सभी फील्ड के लिए लगभग, ठीक है। अभी आईएमडी जो प्रिडिक्ट करता है वो लगभग सही नहीं होता, ठीक है, तो इसलिए नुकसान भी होता है। प्रिडिक्ट कुछ दूसरा करेगा, होगा कुछ दूसरा, ठीक है। तो इसलिए उसको इन्हेंस करने के लिए वेदर फॉरकास्टिंग को मिशन मौसम लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट चलते हैं, राजाजी टाइगर रिजर्व जो है न्यूज़ में बना हुआ है। क्यों? क्योंकि wild life panel of ministry of environment जो है उसका जो वाइल्ड लाइफ पैनल है वो जो है स्थगित की, रोका है, ठीक है। किसको रोका है? National highway authority of India NHAI को। वो फोर लेन प्रोजेक्ट बना रहा था, प्रपोज किया था बनाने के लिए, वो पास हो रहा था, ठीक है। वो जो फोर लेन रोड है वो पास हो रहा था किससे? राजाजी टाइगर रिजर्व से और शिवालिक एलिफेंट रिजर्व से, ठीक है। ये पास हो रहा था, इसलिए उसको रोका गया है क्योंकि इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन है। आगे हम लोग इसके बारे में देखेंगे। बेसिकली जो राजाजी टाइगर रिजर्व है वो उत्तराखंड के हरिद्वार, देहरादून और पौड़ी गढ़वाल तीन जिलों में फैला है, ठीक है। बेसिकली ये शिवालिक रेंज ऑफ हिमालय का पार्ट है, ओके। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट आप पूछ सकता है EXAM में। ये 820 किलोमीटर में फैला है और इसका नाम जो है फेमस फ्रीडम फाइटर राजगोपालाचारी को राजा जी भी कहते थे, उन्हीं के नाम पर इसका नाम पड़ा है Rajaji national park, sorry Rajaji tiger reserve, okay. आगे देखते हैं, इसका जो लोकेशन है ये ट्रांजिशन जोन है किसका? टेम्परेट वेस्टर्न हिमालय का और सेंट्रल हिमालय का, ठीक है, जो इन्हेंस करेगा द स्पीसीज डाइवर्सिटी, ओके। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है असम चीफ मिनिस्टर हेमंत विश्व शर्मा जो है क्या लॉन्च किए हैं? मिशन वसुंधरा 3.0 लॉन्च किए हैं। कहाँ पे? गुवाहाटी में। इसका एम क्या है, इनिशिएटिव का एम क्या है? तो बेसिकली ये to provide the land right, वो लैंड राइट प्रोवाइड कराना है किसको? इंडिजीनियस कम्युनिटीज इन असम, जो वहाँ के ट्राइब ग्रुप हैं उनको जो है ज़मीन लैंड राइट देने का ये मुहिम है, उसे कहते हैं मिशन वसुंधरा। तो ये याद रखना, ठीक है। स्टेट EXAM में भी पूछा जा सकता है और यूपीएससी में भी। नेक्स्ट चलते हैं सेवेंथ नंबर पे, नेक्स्ट है United Nation biodiversity conference on the parties, यानी कि कॉप, ठीक है। किस पे? ये United Nation convention on the biological diversity COP sixteen इस समय हुआ है, हेल्ड हुआ है। कहाँ पे हेल्ड हुआ है? अक्टूबर 21 और नवंबर 1 के बीच जो है काली, काली एक जगह है कोलंबिया में, कोलंबिया साउथ अमेरिकन कंट्री है, वहाँ पे जो है कॉप 16 चल रहा है, तो ये आप ध्यान रखना, ठीक है। मैप में देखते हैं कोलंबिया का लोकेशन। कोलंबिया ये है, देखो कोलंबिया की राजधानी है बगोटा, ध्यान में रखना। ये बेसिकली कोस्टल कैपिटल नहीं है, तो ये भी ध्यान रखना है आपको, ठीक है। कोलंबिया की बगल कौन सी कंट्री है? वेनेजुएला वेस्ट में है, उसकी राजधानी काराकस है। और साउथ वेस्ट में है इक्वाडोर, उसकी राजधानी है क्यूटो, ठीक है। क्यूटो आप जान लो यहाँ पे है, ठीक है। ये भी जो है कोस्टल रीजन नहीं है, तो ये सब ध्यान में रखना। और एक है इसके बॉर्डर लगता है पेरू, पेरू की राजधानी लीमा, ये कोस्टल सिटी है या कैपिटल है। और इसके साथ एक है ब्राज़ील, इसकी राजधानी है ब्राज़ीलिया, ये भी नहीं है कोस्टल। तो ये इस तरह का क्वेश्चन पूछता है बेसिकली, ठीक है। इसके नॉर्थ में है कैरेबियन सी, ओके, और इसके वेस्ट में है पैसिफिक ओशियन, तो ये सब भी ध्यान में रखना है, ठीक है। अब और कुछ देखते हैं इसके बारे यहाँ पे, तो वेनेजुएला के बगल में है गुयाना कंट्री, देखो ये है, इसकी राजधानी है जॉर्ज टाउन। और एक है फ्रेंच गुयाना जो कि फ्रांस का पार्ट है, और एक है सूरीनेम, ठीक है। गुयाना के बाद है सूरीनेम, उसके बाद है फ्रेंच गुयाना, तो ये ध्यान में रखना। यहाँ साउथ अमेरिकन में, साउथ अमेरिका में बेसिकली दो कंट्री हैं, बोलीविया और पराग्वे, जो कि कोस्टल में अपनी यानी कि लैंड लॉक कंट्री हैं, तो इसे ध्यान में रखना कौन कौन, पराग्वे एंड बोलीविया, ये लैंड लॉक कंट्री हैं, ठीक है। यहाँ पे है चिली और नीचे अर्जेंटीना, ओके। तो ये आप मैप में देख लो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है एट नंबर करंट अफेयर पे चलते हैं। नेशनल लर्निंग वीक या कर्मयोगी सप्ताह, कर्मयोगी सप्ताह, तो बेसिकली ये विंग ऑर्गेनाइज हुआ है 19 टू 25 अक्टूबर को, ओके। तो ध्यान में रखना, नेशनल लर्निंग वीक या कर्मयोगी सप्ताह, ये 9 से 25 अक्टूबर के बीच हुआ है, ठीक है, मनाया गया। आगे बढ़, इस समय चल रहा है, मतलब अभी आज 24 अक्टूबर है। नेक्स्ट है न्यू लोगो लॉन्च हुआ है किसका? बीएसएनएल का, भारत संचार निगम लिमिटेड का। किसने लॉन्च किया? ज्योतिरादित्य सिंधिया। ये क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन, इन्हीं यही देख रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है recently Luong Cuong, Luong Cuong basically elected हुए हैं as a new president of the, तो वियतनाम के प्रेसिडेंट बने हैं, तो ध्यान में रखना, पूछ सकता है EXAM में। वियतनाम का लोकेशन देखो, ये है वियतनाम अपना, ठीक है, वियतनाम। इसकी कैपिटल क्या है? वियनतेन है इसकी कैपिटल, ओके।
हाँ कैपिटल इसकी जो है वियतनाम की कैपिटल देख लेना आप, ठीक है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। तो और इसके बगल कंट्री देखो, नॉर्थ में जो है चाइना इसके लगा हुआ है और वे, वेस्ट में लाओस, ओके, और फिर वेस्ट में साउथ वेस्ट में जो है कंबोडिया है, ओके। बेसिकली इसका कैपिटल वियतनाम की ध्यान नहीं आ रहा यार, तो फिर देख लेना आप, ठीक है। इसके जो है ईस्ट में है साउथ चाइना सी और साउथ में है साउथ चाइना सी, ठीक है। तो ये लोकेशन इसका देख लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। इसमें एक कंट्री है लाओस, साउथ ईस्ट एशिया में लाओस एक कंट्री है जो लैंड लॉक कंट्री है, ओके। नॉर्थ में जो है इसका बॉर्डर चाइना से लगता है, फिर इधर वियतनाम, इधर थाईलैंड और इधर कंबोडिया से, ओके। तो ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। प्रवासी परिचय, प्रवासी परिचय 2024 प्रोग्राम जो है ऑर्गेनाइज्ड हुआ है Indian embassy of which country, तो सऊदी अरब। बेसिकली सऊदी अरब में जो है ये प्रोग्राम मनाया गया है प्रवासी परिचय 2024 प्रोग्राम, ठीक है, इंडियन एम्बेसी के द्वारा सऊदी अरब में, तो ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है रिलीज किया है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, ठीक है, 2024। तो इसको ये खुद एक करंट पूछ सकता है, क्वेश्चन यहीं से आ जाएगा कि आईएमएफ जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट है वो कौन जारी करता है, तो आईएमएफ जारी करता है, ओके। ये एक साल में दो बार आती है, ट्वाइस इन ये ईयर, एंड ये क्या करता है, ये प्रोवाइड करता है analysis and projections of a global economy का and short and medium term में, ओके। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है 13 नंबर श्री करतारपुर साहिब कॉरिडोर, ठीक है। तो ये न्यूज में है क्योंकि इसे फिर रिन्यू किया गया है नेक्स्ट 5 ईयर के लिए, ठीक है। जो फ्री वीज़ा बेसिकली ये विदाउट वीज़ा का एक प्रोग्राम है जिसमें इंडियन टूरिस्ट जो है वो जाके वहाँ पे दर्शन करके आते हैं, ठीक है। तो इंडिया पाकिस्तान के बीच है, ठीक है, और बेसिकली ये पाकिस्तान में है करतारपुर साहिब, और बेसिकली इस समय जो है रिलेशन सुधर रहा है भारत पाकिस्तान से, तो इसलिए न्यूज़ में भी है। तो नेक्स्ट 5 ईयर के रिन्यू किया गया, बेसिकली ओरिजिनली साइन इन 2019 और 5 साल के लिए वैलिड था, तो इस साल फिर रिन्यू किया जा रहा है। Visit of pilgrims from India to Gurdwara Darbar Sahib Kartarpur Sahib, ठीक है, ये नारोवाल पाकिस्तान में है, ठीक है। यहाँ पे गुरु नानक साहिब जो है अपने अंतिम 18 साल यहाँ पे गुजारे थे, ठीक है। ये जो है west bank of river Ravi, Ravi नदी के किनारे है, तो ये भी ध्यान रखना। गुरु नानक जो थे वो फाउंडर थे आप सिखिज्म, सिख धर्म के जो मतलब वो फाउंडर थे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं 14, इंडियाज फोर्थ न्यूक्लियर सबमरीन जो है, India's, India's fourth nuclear submarine, India's fourth nuclear power powered basically ballistic missile submarine S S B N referred as the S four launch into a water. तो ये लॉन्च किया गया है फोर्थ न्यूक्लियर सबमरीन, उसका नाम है एस फोर, तो ध्यान में रखना, ठीक है। करंटली इंडिया में जो है दो, एस, दो S S B N operational है, मतलब कि बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन, उसका नाम है, एक है आई एन एस अरिहंत और एक है आई एन एस अरिघाट, उसका नाम ई एस थ्री से प्रोनाउंस होता है। अब एस फोर यही है अर्धमान, ओके। थर्ड, थर्ड जो है बेसिकली ये है अरिधमान, और एस फोर स्टार जो है न्यू फोर्थ नंबर लॉन्च किया गया, तो ये ध्यान रखना, ठीक है, एस फोर स्टार करके। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अशफाकुल्ला खां, ओके। तो बेसिकली अशफाकुल्ला फ्रीडम फाइटर थे, ठीक है, और इनका जन्म जो है 1900 में हुआ था और डेथ जो है फांसी की सज़ा हुई थी इनको 1927 में। इनका ये रिसेंटली इनका बर्थ एनिवर्सरी मनाया गया है 22 अक्टूबर को, ध्यान रखना, ठीक है, यूपी EXAM में पूछा जा सकता है। ये बॉर्न हुए थे 1900 में शाहजहाँपुर यूपी में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के शाहजहाँपुर में जन्म हुआ था इनका। ये अशफाकुल्ला खां और राम प्रसाद बिस्मिल, चंद, सॉरी सचिंद्र नाथ बख्शी एंड जगदीश चंद्र चटर्जी, इन्होंने सब चारों लोग मिलके हिंदुस्तान एसोसी-, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन 1924 में इस्टेब्लिश किए थे, एच आर ए, ओके। इसके बारे में समझते हैं और इनके बारे में ये क्या कहते हैं। H R A basically Hindustan Republican Association का जो, अ, मैनिफेस्टो था वो द रेवोल्यूशनरी नाम से छपता था, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, ये, ये लोग इस्टेब्लिश करना चाहते थे एक federal republic of United State of India का, ठीक है, इसका मोटो था एच आर ए का। ये organised and the armed revol-, revolution चाहते थे, ठीक है, यानी हथियार से आज़ादी चाहते थे। इन्हों, ये लोगों ने इन मतलब इन्होंने पार्टिसिपेट किया था अशफाकुल्ला खान ने, आ, काकोरी ट्रेन एक्शन 2025 में जो है ये उसमें भाग लिए थे and awarded to death sentence. इसी में इनको जो है फांसी की सज़ा हुई। किसके किसके साथ? राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी और रोशन सिंह, ओके। तो ये था करंट अफेयर आज का। नेक्स्ट मिलते हैं 25 अक्टूबर को, okay. Then thank you very much.